Hello aspirants and the future cadets. My name is Bhanwar Singh Sirohi and ये वीडियो इन कंसेप्ट है, कंप्लीट कंसेप्ट इन 3 मिनट्स, और हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं आपके हाइपरसोनिक मिसाइल्स को। अगर हम बात करें हाइपरसोनिक मिसाइल्स क्या होती है, जिनका मार्क नंबर आपका 5 या उससे ज्यादा होता है, उनको हम hypersonic missile कहते हैं। और मार्क नंबर कैसे कैलकुलेट होता है, जो मिसाइल की स्पीड है उसको हम डिवाइड कर देते हैं स्पीड ऑफ साउंड से and ultimately we get the Mach number. यहां पर अगर हम बात करें तो जो आपके मिसाइल्स हो सकती हैं या फिर जितने भी आपके ग्लाइडर्स या फिर आपके प्लेन्स है, वो आपके या तो सबसोनिक हो सकते हैं जिनका मार्क नंबर 1 से नीचे है, ट्रांसोनिक्स हो सकते हैं जिनका मार्क नंबर एग्जैक्ट 1 होता है, यानी कि स्पीड ऑफ साउंड के बराबर होता है। वहीं पर सुपरसोनिक हो सकते हैं जिनका मार्क नंबर 1 से ज्यादा होता है और 5 से कम होता है। एंड हाइपरसोनिक वो मिसाइल्स होती हैं जिनका मार्क नंबर 5 से ज्यादा होता है। तो आप यहां पर देख सकते हैं आपका जो है distance travelled in 1 second. तो एक सेकंड में अगर हम बात करें आपका कोई भी हाइपरसोनिक व्हीकल जो है वो लगभग 3300 मीटर यानी कि लगभग आपका 3 किलोमीटर ट्रैवल कर सकता है एक सेकंड में। ऑलराइट, अगर हम यहां पर बात करें आपका हाइपरसोनिक वेपन्स की, तो सिर्फ इसकी स्पीड ही नहीं बल्कि ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपका रडार से बहुत देर में डिटेक्ट होती है। अगर हम बात करें आपका तो जो हमारी जो you know अगर हम बात करें आपके ट्रेडिशनल जो मिसाइल्स हैं वो आपका बहुत पहले ही डिटेक्ट हो जाती है रडार से, जबकि अगर हम हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल या मिसाइल की बात करें तो वो आपका काफी देर में डिटेक्ट होती है और जो हमारे मिसाइल डिफेंस सिस्टम है वो उस पर रिएक्ट देर से कर पाते हैं या फिर नहीं भी कर पाते हैं। अभी तक जो हाइपरसोनिक वेपन्स है ये आपका यूएस, चाइना और रशिया के द्वारा ही आपके डेवलप किए गए हैं, ऑलरेडी इनके जो है आर्मरी में है। लेकिन अगर हम बात करें आपका ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, इंडिया, जापान और फ्रांस, ये पांचों देश जो है वो आपका they are developing the hypersonic missiles. और अगर मैं बात करूं नॉर्थ कोरिया की, तो नॉर्थ कोरिया ने ये कहा था अपना सितंबर 28 को कि ह्वासोंग 8 जो कि उसकी हाइपरसोनिक ग्लाइडिंग मिसाइल है ये उसने डेवलप कर ली है। अगर हम बात करते हैं हमारे इंडिया की, तो ऑफकोर्स हमारे यहां पर आपका जो है there is a hypersonic technology demonstration vehicle, इसका टेस्ट किया गया डीआरडीओ के द्वारा और ये आपका सक्सेसफुल कैरिड आउट हुआ। यानी कि अब हमारे पास भी वो टेक्नोलॉजी है कि हम हाइपरसोनिक ग्लाइडिंग मिसाइल्स को हम डेवलप कर पाएंगे। अगर हम बात करें तो अगर ये इसकी सिग्निफिकेंस की बात करें तो हम जो है हाइपरसोनिक वेपन्स डेवलप कर सकते हैं जो कि 6 गुना तेज चल सकते हैं आपके जो है साउंड की स्पीड से। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया सिर्फ 3 ही कंट्रीज है, यूएस, रशिया, चाइना, जिन्होंने अभी तक ये टेक्नोलॉजी डेवलप की थी। एंड अगर हम बात करते हैं यहाँ पर जो चैलेंजेस आते हैं हाइपरसोनिक में, क्योंकि बहुत तेजी से मिसाइल ग्लाइड करती है तो एक्सट्रीम हाई टेम्परेचर जनरेट होता है, एरोडायनेमिक फोर्सेस होती हैं जो कि आपका एरोडायनेमिक जो हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं उनकी फ्लाइट्स को ट्रिकी बना देती है। तो यहां पर जब ये आपका टेस्ट कंडक्ट किया गया तो इससे बहुत सारी टेक्नोलॉजीज हमारी जो है वो आपका पास हो गई जिनमें अगर हम बात करें एरोडायनेमिक कॉन्फ़िगरेशन है हाइपरसोनिक मैन्यूवर्स के लिए, स्क्रैमजेट प्रोपल्शन है और साथ ही साथ अगर हम बात करें सेपरेशन मैकेनिज्म है जो कि आपका छह मार्क के आसपास होना चाहिए, छह मार्क से ज्यादा होना चाहिए। अगर हम बात करते हैं आपका यहाँ पर, तो अल्टीमेटली जैसे हम बात कर रहे हैं आपका hypersonic missile की, तो रशिया जो है वो आपका hypersonic missile यूज करता है। और हाइपरसोनिक मिसाइल्स की बात करें तो जिरकन मिसाइल जो है S S N thirty three, ये इसकी आपका hypersonic missile है। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो किंजल मिसाइल आपका K H four seven M two, ये भी आपका जो है hypersonic missile है जो कि आपका मिग थर्टी वन से फायर की जा सकती है। ऑलराइट, एयर लॉन्च्ड है। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो सी लॉन्च्ड आपका जो है जिरकॉन मिसाइल है जो रशिया के पास है, ये आपका हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं। इसी के साथ साथ अगर हम यूएस की बात करें तो यूएस में आपका जो है A G M one eighty three A R R W, ये आपका जो है hypersonic missile है जिसकी स्पीड मार्क ट्वेंटी हो सकती है। इसकी रेंज जो है वो आपका थाउजेंड माइल्स है, क्रूजिंग ऑल्टीट्यूड अननोन है एंड साथ ही साथ इसको बी वन बी बॉम्बर से लॉन्च किया जा सकता है। जैसे मैंने आपको बताया जिरकॉन ये आपकी मार्क स्पीड नाइन से जो आपका चल सकती है। और अगर हम बात करें रशियन आपका जो है मिसाइल है, hypersonic missile है और इसकी जो रेंज है वो 621 माइल्स है, क्रूजिंग ऑल्टीट्यूड 91,863 फीट है और इसको सबमरीन या शिप से लॉन्च किया जा सकता है। जिरकॉन के साथ साथ जैसे मैंने आपको बताया किंजल मिसाइल भी आपका रशिया की hypersonic missile है और ये लैंड बेस्ड है, सॉरी एयर बेस्ड है और मिग से आपका लॉन्च की जा सकती है मिग थर्टी वन से। ऐसे अगर हम बात करें आपका जो है चाइना की, तो चाइना के पास जो है आपका ग्राउंड व्हीकल से, यानी कि आपका जो है अगर हम बात करें लैंड बेस्ड जो आपका hypersonic missile है डी एफ सेवनटीन है और साथ ही साथ अगर हम बात करें लॉन्ग मार्च भी है, ये दो मिसाइल्स जो है वो आपका चाइना की आपका हाइपरसोनिक मिसाइल्स है। ऑलराइट, तो ये बात हुई हमारे हाइपरसोनिक मिसाइल्स की और इसी तरीके के आपके कंसेप्ट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहिएगा। नेक्स्ट जो कंसेप्ट है वो देखते हैं कौन सा होगा। तो अल्टीमेटली ऐसे इंटरेस्टिंग कंसेप्ट्स के लिए हमारे साथ जुड़िए एंड साथ ही साथ do not forget to share this session, इसको आपको वीडियो को शेयर भी कीजिएगा, साथ ही साथ लाइक कीजिएगा ताकि हमारा जो उत्साह है वो आपका और बढ़े और ऐसे कंसेप्ट्स आपके लिए हम जो है लाते रहे लगातार। थैंक यू एंड जय हिंद।